एक गांव में एक छोटी सी चाय की दुकान थी। दुकानदार रामू ने अपनी दुकान को खुशियों से भर दिया था। वह हमेशा हंसमुख रहता था और उसकी खुशियों का कारण थी उसकी दुकान की विशेषता। रामू की दुकान में गुलाबी रंग की चाय पोतलियां थीं और हर पोतली पर एक एक मज़ेदार नाम था। हंसते रहो चाय, मुस्कान वाली चाय, खुशियों की चाय जैसे नामों से प्रथम ग्राहकों का मन मोह लेते थे। एक दिन गांव में तीन दोस्त राजू, श्यामू और सुनील आए और रामू की दुकान पर चाय पीने बैठे। जब उन्होंने पोतली पर नाम पढ़ा तो सबका मन मस्ती से भरा हुआ था। राजू ने मुस्कराते हुए कहा, यार हंसते रहो चाय और मुस्कान वाली चाय में से कौन सी चाय पीऊं? श्यामू ने बोला, देखो खुशियों की चाय भी देखनी चाहिए, शायद वही हमें सबसे ज्यादा खुश कर दे। सबने मिलकर खुशियों की चाय मांगी और रामू ने उन्हें अपनी खास चाय बनाई। चाय पीते हुए वे तीनों दोस्त बहुत हंसते रहे और चाय के नामों पर चुटकुले किए। अचानक एक बड़ा सा बूढ़ा आदमी उनकी दुकान में आया और विचित्र अंदाज में बोला, बेटा मुझे वो चाय दो जिसका नाम हंसते रहो चाय है। रामू ने चौंक कर देखा और सोचा, यह तो गांव का सबसे बड़ा गुस्साई आदमी है। अब यहाँ हंसते रहो चाय खत्म हो गई है। वह थोड़ी देर सोचते रहे और फिर एक नई सोच से बोले, चिंता न करो, अब हम मुस्कान वाली चाय बनाएंगे जो गुस्से को भी मुस्कुराहट में बदल देगी। सबने मिलकर मुस्कान वाली चाय बनाई और बूढ़े आदमी को दी। चाय पीते ही उसका गुस्सा धीरे धीरे गायब हो गया और वह भी मुस्कुराते हुए चला गया। रामू और उसके दोस्तों ने एक दूसरे को देखा और हंसी में भरकर बोले, देखा, मुस्कान वाली चाय ने तो गुस्से को भी हंसी में बदल दिया।